आज का हमारा टॉपिक है एक्सरे ट्यूब कूलीज ट्यूब एक्सरे ट्यूब को ही कूलीज ट्यूब के नाम से जाना जाता है तो यह कन्फ्यूजन आप खतम कर दीजिए कि कूलीज ट्यूब क्या है और एक्सरे ट्यूब क्या है कूलीज ट्यूब ही एक्सरे ट्यूब है तो सबसे पहले जालने की X-ray की discovery किस ने किया था तो आप सभी को लगबग पता है Sir W.C. रॉन्जन साब ने 1895 में X-ray की discovery की थी तो X-ray जिस equipment से बनता है X-ray जिस equipment से generate होता है उसी को हम कहते है X-ray tube ठीक तो आज इस video lecture में हम X-ray tube के बारे में discuss करेंगे लगबग लगबग आपको X-ray tube के बारे में X-ray कैसे produce होता है इसमें सारी चीजें है briefly हम आपको समझा पाएंगे तो सबसे पहले हम यहाँ एक कैथोर्ड लेते हैं X-ray tube का यह equipment कैसे होता यह आप देख लिजे कैथोर्ड negatively charge का होता है और एक तरफ anode होता है एनोड positive charge का होता है ठीक कैथोर्ड को हम थोड़ा energy देके चाहे वह गर्म करके चाहे वह electricity generate करके उसमें देखे अलेक्रिक current flow करके इसको हम पहले heat करते हैं गरम करते हैं तो इससे यह heat उसे मिले अगर उसको हम heat करें चाहे जिस फॉर्म में चाहे हम उसको गरम करें electric current देके या वैसे गरम करें तो electron emit करता है क्या करता है electron release करता है electron निकालता है ठीक आपने सुना होगा घर पे जो cooler वह सौरी क्या उसको कहते हैं हीटर, जो होता है वो ऐसे होता क्या Like कैफोर यह जो होता है इसको जम हीट करेंगे करके टंब्लू से पर्प्रेजेंट करते हैं टंब्स हीट करेंगे टोDD emit करता है, electron निकालता है ठीक है, electron release होता है इससे ठीक, tungsten की एक खासियत होती है tungsten के बारे में जानने, इसकी जो melting point होती हो, बहुत ज़्यादा होती है high melting point का होता है, ठीक है इसका atomic number भी high होता है atomic number भी इसकी बहुत ज़्यादे होती है, ठीक है तो ये कैथोड हुआ एक तरफ कैथोड और दूसी तरफ एनोड एनोड जो होता है वो ये कॉपर का होता है ठीक है और इसके आगे टार्गेट मेटल लगा होता है ठीक है ये टार्गेट मेटल जो होता है ये होता है आपका टंग्स्टन का तो टंग्स्टन आपका दो बार आया ठीक है कैथोड में भी टंग्स्टन यह फिलामेंट के फॉर्म में होता है ठीक है फिलामेंट देखिए क्वाइल्ड है और एनोड का जो टंग्स्टन है वह ऐसे एक मेटल लगा हुआ है टारगेट मेटल के नाम से हम कहते हैं इसे को हम यह target metal है ठीक अब हुआ क्या था जब हम कैथोड को गरम करते हीट करते हैं तो इसमें electron emit होता है आपने प्रॉपर्टी पढ़ा था thermionic emission कोई भी metal जब हम heat करेंगे गरम करेंगे तो इसमें से electron release होंगे तो यह electron जब होता है तो इसका यहां electron का cloud बन जाता है खुब सारे electron यहां कठे हो जाते हैं अब किसी तरह अगर यह electron इस target metal पर आकर टकराए वो भी हाई kinetic energy से अगर टकराए इस पर तो यहां से photon release होंगे उनी photons को हम x-ray कहेंगे यह होगा कैसे electron तेज गती से कैसे आएंगे उसके लिए हम यहां high voltage दे देंगे high voltage से दोनों को जोड़ देंगे तो यह electron की जो kinetic energy यो बढ़ जाएगी ठीक है यह negative और यह positive physics में आपने पढ़ा था कि electron और current electricity electric current जो होता है ठीक है उन दोनों का direction opposite होता है अगर electron इधर जाएगा तो electric current इधर आएगा ठीक है तो वही तरह उसी तरह हाल यहां पे भी है अगर हम electron इधर चाहते हैं तो यह जो flow है electricity का वो इधर से इधर होना चाहिए ठीक अगर electric current का flow इधर रहेगा तो उसके opposite side में और खुब तेज kinetic energy से आकी इस पे लड़ेगे ठीक और जैसे ही इस पे लड़ेंगे target metal पे बस तुरंत यहां से photon release होगा और these photons are called x-rays सुन में आए बार तो cathode को सबसे पहले हीट करेंगे जिससे electron का emission इसमें हो electron का cloud बनता है जब इसमें high voltage देंगे high voltage से दोनों को जोड़ देंगे तो खुब जादे electron यहां पे आके लड़ेंगे और target metal से x-ray generate होगा अब x-ray तो generate हो गया लेकिन अगर यहां पे आप imagine करिए अगर यहां air के molecule है इन दोनों की बीच में air के molecule है तो क्या होगा यह जो electron को तेजी से आ रहे थे वो उतनी तेजी से नहीं आपाएंगे scattered हो जाएंगे आएंगे इधर मुड़ जाएंगे कुछ electron इससे आएगा इससे टकरा के इधर तो यह क्या हो जाएगा इंदोनों में scattered होने लगेंगे तो तेजी से यहां आएंगे नहीं जितनी मात्रा में x-ray निकाला था वो भी ने निकलेगा तो ऐसा कुछ किया जाए कि इस equipment को चारों तरफ से घेर दिया जाए ताकि इसमें air ना हो vacuum बन जाए तो इसलिए जो x-ray ट्यूब होता है वह आपने सुना होगा यह vacuum होता है क्या होता है vacuum वैक्यूम ट्यूब में x-ray ट्यूब होता है ठीक है अब सुना यह इतना खुला है x-ray निकलने के लिए थोड़ा हलका layer होता है यह ठीक अब यह जो ट्यूब है यह vacuum ट्यूब है कैसा ट्यूब है तो आप से यह भी पूछा दे सकता है एक सिरे ट्यूब कैसा होता है तो वैक्यूम ट्यूब होता है कैसा ट्यूब होता है वैक्यूम क्योंकि यहाँ पर क्या है एर एकडम absent है अच्छा एर अगर रहेगा तो क्या होगा उतने अच्छे से एक सिरे जनेरेट नहीं होंगे तो यह बास में आया एनोड कॉपर का होता है जिसमें एक टार्गेट मेटल लगा होता है टंग्स्टन का और जो कैथोड को होता है वो फिलामेंट और टंग्स्टन रहता है तो इधर भी टंग्स्टन इधर भी टंग्स्टन टंग्स्टन क्यों लिये थे अगर एलक्ट्रॉन यहां से बार बार न अगर टार्गेट मेटल हम लोहा ले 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 तब भी नहीं हो पाएगा वो पिखल जाएगा एक भी दिन नहीं चलेगा हमारा एक्सरे मशीन अब ऐसे क्या टंग्स्टन लिए तो इसकी जो अनोड होता है ईनोड के पीछे एक आब कूलींग ट्यूब कोलींग दार आए कि अंगर ऑब बार इस पह एलक्त्रॉन पर आए को क्या Size Comp leisure video फार के जायेगा थिक है ज़िए स्टन का बनाए मजभूत है आज नहीं 2-4 साल नहीं 10 साल में पिखलेगा तो अब यह 10 साल में पिखलेगा अगर हम इसमें cooling tube लगा दिये तो यह हो सकता है 12-13-14 साल तक यह चल जाए तो इसलिए cooling tube लगा देते हैं तो उत्ता जल्दी खराब नहीं होता है तो यह पूरा concept है x-ray tube का एक last चीज है कैथोड में एक tube वो लगा होता है तो यह जो कैथोड होता है इस पर एक focusing tube लगा होता है ठीक है इसका काम हम बताएंगे क्या होता यह यह molybdenum का होता है यह important है जानना आपके लिए molybdenum का होता है यह भी एक तरह का element है जो कि high melting point का है यह क्या करता है जो electron emit होते हैं उसको एक direction पर focus करता है ठीक एक direction में इधर उधर scatter नहीं होने देता है तो इससे यह फायदा है कि जो यह electron आ रहा है इस पर लड़ रहा है व और photon generate करेंगे photon का sense यह है कि X-ray generate करेंगे ठीक है तो photon generate करेंगे X-ray इस तरह produce होता है और यह जो tube होता है यह vacuum का होता है air absent होता है ठीक है इसी को हम coolies tube के नाम से भी जानते हैं तो यह जो target metal होता है tungsten एक बार इसके बारे में और जानने है इसकी melting point बहुत हाई होती है atomic number इसक tungsten का use करते हैं ताकि जल्दी पिढ़ेना यह इसका सबसे बड़ा खासियत है tungsten का वो जल्दी पिढ़ता नहीं है जल्दी खराब भी नहीं होगा दूसरी चीज यह यह जो हमारा glass होता है यह जो tube जिसको हम कहते हैं कि vacuum tube होता है इसमें air नहीं होता यह जो glass बना होता है यह इसको कहते हैं यह पाइरेक्स ग्लास के नाम से जाना जाता है इसकी भी मेल्टिंग पॉइंट हाई होती है यह चोटा यह यह कांच नहीं है जो इसे हम लोग चेहरा देख लेते हैं वो तुरंद टूड जाएगा पिघल जाएगा यह पाइरेक्स ग्लास बहुत मजबूत होता है इसमें जो एलक्ट्रॉन रिलीज होते हैं तो वो उसे यह खराब नहीं होता है कई साल तक यह चलता रहता है तो यह पूरा चीज एक डिटेल में आपको मैंने बता दिया एक बार फिर से रिकॉल करा देता हूँ एक तरफ कैथोड एक तरफ एक तरफ एनोड फोकसिंग ट्यूब जिससे एलक्ट्रॉन एक जगहां पे केंदरित होके इस पे गिरे टार्गेट मिटल पे और एक्स रे जेनरेट करें देट्स आल बाउट एक्स रे ट्यूब